हिंदी सिनिमा के इतिहास में कई खुबसूरत हेरोईने हुई है लेकिन रेखा जैसी खुबसूरत शायद ही कोई हो अपना 63 वा जन्म दिन मना रही रेखा को देख कर लगता है कि वो बढ़ती उम्र के साथ और भी जवां होती जा रही है लगता है जैसे उन्होंने सोमरस ही चखा हो हर कोई उनकी खुबसूरती का कायल है और कहीं न कहीं जानना चाहता है कि आखिर उम्र के इस पड़ाव पर भी रेखा इतनी खुबसूरत कैसे लगती है और उनकी खुबसूरती का रास क्या है हम आपको बताएंगे देखा के कुछ ऐसे ही ब्यूटी सीक्रिट्स क जहरीली चीजों को निकाल देता है जिससे हम अंदरूनी तौर पर खुबसूरत और यंग नजराते हैं रेखा भी ये तरीका आजमाती है इसके अलावा रेखा तली भुनी चीजों और हद से ज्यादा पकाए गए खाने से कोसों दूर रहती हैं साथ के पार पहुंचने प बजे तक दिनर कर लेती हैं ताकि वो जल्दी से जल्दी सो जाएं और अच्छी नीन लें अच्छी और पूरी नीन लेने से ना सिर्फ आपके शरीर की ठकान दूर हो जाती हैं बलकि आप दिन भर तरो ताज़ा महसूस करते हैं और यही ताज़गी आपके चेहरे पर को आजमाती हैं अपने बिजी शेडियूल से वक्त निकाल कर रेखा अरोमा थेरेपी और आयूरवेदिक स्पार ट्रीच्मेंट लेती हैं रेखा एक अनुशासित लाइफ स्टाइल में रहती हैं यही वच्छा है कि लाख परेशानियों के बावजूद उनका असर रेखा पर नहीं पड़ता, रेखा की खुबसूरती की ही तरह लड़किया और बाकी हीरोई ने उनके खुबसूरत बालों की भी कायल हैं, क्या आप जानते हैं कि रेखा आपने बालों की देखभाल कैसे करती हैं? रेखा नाचरल चीजों में विश्वास करती हैं और इसलिए बाल को लाइक करें शेयर करें और अभी चानल को सब्सक्राइब करें इसी तरह की चटपटी नियूज देखने के लिए फिर मिलेंगे मसालेदार खबरों के साथ बाई बाई